आपके बाद Samsung Galaxy F13, F14 है कोई भी फोन है तो यहां पे आप message sound change कैसे कर सकते हैं अपने फोन का तो text message की बात करने वाली हूँ तो इसके लिए आप यहां पर text message खोल लेंगे इस step से आएगा आप यहां पर जाएंगे और इसके बाद message setting पर क्लिक करेंगे जर्नल पर क्लिक करेंगे notification पर क्लिक करना है और यहां पर step से option आएगा अब यहां पर आपको इस पर क्लिक करना है और यहां पर आपको option मिलेगा ringtone का sorry यह ऐसा आगया यहां यहां पर क्लिक करना है क्योंकि थोड़ा से आपडेट के बाद interface चेंज हो गया है थोड़ी दिक्कत आ गई मेल को भी अब यहां पर incoming message पर क्लिक करेंगे और इसके बाद यहां पर sound का option है sound पर क्लिक करेंगे अब यहां पर अपनी मर्जी का कोई भी sound आप चेंज कर सकते हैं यहां से sound को increase कर लेंगे तो यहां पर देख सकते हैं मैंनी यह लगा लिया है और इसके बाद notification का sound कितना रखना है वो आप रख लेंगे silent करना तो silent कर लेंगे ठीक है इसके बाद back कर लेंगे अगर आपको vibration चाहिए तो on रखेंगे vibration नहीं चाहिए तो बंद कर सकते हैं ठीक है और यहां पर lock screen का content hide भी कर सकते हैं और इसके बाद back कर लेंगे तो इस step से आप यहां पर text message का sound change कर लीजेगा चली मिलते हैं आपको एक next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार